अब यह देखिए दोस्तों यह पेस्ट कैसे बनाया जाएगा वो मैं आपको दिखा रहा हूं यह यह देखिए डिटीटी पाउडर है यह डल गया इसमें और एक पैकेट यह दो 200 ग्राम का होता है यह पूरा पैकेट देखिए डल रहा है यह डाल दिया तोड़ा सा पानी डला हुआ है पहले से पानी फिर भी डालेंगे अपने हिसाब से और उसके बाद यह देखिए यह सफेदा है, 2001 कमपनी की सफेदा, देख सकते हैं, यह 2 किलो करीब सफेदा इसमें डाला जा रहा है, दो किलो यह सफेदा ओ गया, यह देख लिजए डबबा, 2001 कमपनी की है, और अब चाक मिट्टी भी डालेंगे इसमें, सफेदा इमेन इसमें पकड़ने काम करता है इसकी पकड़ से जबरदस्त पकड़ सफेदा डालने की वज़ह से उस पुट्टी से ज्याद़ काम्याब और ठिकाऊ होता है इसको गोल देंगे इस में इसी तरह और अब यह दखिए चाक मिट्टी डाल रहे हैं का दो किलो यह भी डालेंगे करें को similar को हुआ है कि दो किलो सफेदालो mindfulness कि मोने देखिए दो किलो सफेदा दो किलो चाक मिट्टी डाले गए और अब इसमें और मेटरियल दिखा रहा हूँ और क्या डलेगा यह देखे थोड़ा वाइट पेंट भी डालेंगे इसमें करीब दो धाइसो ग्राम यह देखे वाइट पेंट भी डाला इससे भी पकड़ो उसकी होगी दोनों को आपस में मिक्सिंग करने में यह मदद करेगा अब यह पेंट भी डाल के मिक्सिंग कर दिया गया आप इसमें और प्राइमर भी डालेगा वह दिखा रहा हूँ आपको यह पेस्ट देखिए कितना बेतरीन पेस्ट बनाया जा रहा है दोस्त इसमें डक्टर फिक्स्ट भी डालेंगे जिससे कुड़े मकुडे के लिए और पकड़ के लिए सब के लिए यह काम करता है अब देखें डाक्टर फिक्सेट भी इसमें करीब 50 ml डाल दिया अब करीब डाल दिया यह देखें इसमें वाइट प्राइमर भी डाल रहे हैं कि टोटल कितने आइटेम हो गए अभी आपको बताने वाला हूं एक मिनिट के खोल के आदा लीटर करीब इसमें वाइट प्राइमर बर्जर कंपनी का अधिए कि यह भी आदा लीटर ने डाई सौय में अधिए देखें दोस्तों यह बनाने के लिए मैंने क्या क्या डाला और पाउडर चार यह सफेदा पांच और डिटी टी पाउडर छे डल करके यह पेस्ट तयार हो रहा है इस एक बर मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूं यह देखें वाइट पेंट यह देखे एक दो तीन चार और पांच और छे डिटीटी पाउडर एक चाक मिट्टी दो और सफेदा एक हजार एक कमपनी का तीन और वाइट प्राइमर चार वाइट पेंट पांच और यह डक्टर फिक्सट छे चे आइटम डल करके यह सारा बना है मातरा तो आपने समझी लिया दो किलो सफेदा और दो किलो चाक मिट्टी 500 ml वाइट पेंट 500 ml प्राइमर और 100 ml डक्टर फिक्सेट और 200 ग्राम डिटीटी पाउडर यह च्छाइटम मिलके यह पेस्ट देके तयार हो गया अब यह पेस्ट से इसकी पुट्टी इसी तरह से तयार की गई है अब यह देखे पेस्ट बनकर बिल्कुल तयार हो गया लगाने के लिए अगदम अब भी इसको इससे बेस बनाएंगे जो आपने देखा यह चट में बेस बनी हुई है तो यह कम पढ़ गया तो दुबारा कि की अब यह जो चत में आप देख रहे हैं जो एक बार फुट्टी खींची गई है इस पर रेख माल मारा जाएगा और इसको चिकना किया जाएगा फिनिशिंग किया जाएगा और फिर इसमें दुबारा फुट्टी खेंचेगी और अगर फिनिशिंग नहीं आया तो अब देखे पुट्टी की जा रही है अब दोस्तों ये वीडिया है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें फिर मिलते हैं अगले वीडियो में